आईएनए हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो की हम शुरुआत करने वाले हैं Tejas mark one A programme को लेकर आई एक बड़े अपडेट से। एक तरफ जहां भारतीय वायुसेना के Tejas mark one A fighter aircraft ने अपनी पहली उड़ान को पूरा कर लिया है और इसके बाद जो तेजस मार्क वन ए है इसके डिलीवरी का इंतजार किया जा रहा है और संभावित है कि इसी महीने के अंत तक जो डिलीवरी है ये पूरी हो जाएगी। तो भारतीय वायुसेना की तरफ से एक प्रोएक्टिव अप्रोच देखने को मिली है। आपको याद होगा कल के वीडियो में हमने कहा था कि भारतीय वायुसेना के जो नए वायुसेना प्रमुख हैं chief of, chief of air staff air chief marshal A P Singh sir, उन्होंने कहा था कि हम तेजस प्रोग्राम से काफ़ी जुड़े हुए हैं और हमने इस प्रोग्राम को शुरुआत से देखा है और इसीलिए हम ये चाहते हैं कि ये हमारे लिए लगातार रिलेवेंट बना रहे और इसके लिए भारतीय वायुसेना एक प्रोएक्टिव अप्रोच को अडॉप्ट करेगी, जहां पर इसकी ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस को बनाए रखने के लिए हर तीन वर्षों में इसे रेगुलर जो माइनर अपग्रेड्स हैं इनसे गुजारा जाएगा। जहां through out the lifecycle जो तेजस मार्क वन ए है इन्हें लगातार upgrade देने की जो बात है वो की जा रही है। जैसे ही तेजस मार्क वन ए भारतीय वायुसेना की फ्लीट में बड़े नंबर्स में ज्वाइन करेंगे तो जाहिर सी बात है इनमें बीतते समय के साथ कॉम्बैट रिलेवेंट बनाए रखने के लिए जो अपग्रेड्स हैं वो होते रहेंगे, ताकि भविष्य की जो थ्रेट है जो कि टेक्नोलॉजिकली एडवांस होती रहेंगी उनको काउंटर करने के लिए ये एयरक्राफ्ट भी खुद को तैयार रख सके और भारतीय वायुसेना को किसी प्रकार की दिक्कत यहाँ पर ना हो। दरअसल इस रैपिड पेस के पीछे वजह ये है कि बीतते समय के साथ जो थ्रेट है ये भी इवॉल्व होंगी और उनको काउंटर करने के लिए मॉडर्न वॉरफेयर में एयरक्राफ्ट को भी रेडी होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हैं इनकी बात करें तो ये upgrade मुख्यतः हमें avionics में देखने को मिलेंगे, radar system में देखने को मिलेंगे, combat software में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा दूसरे और भी क्रिटिकल सिस्टम जो हैं उनको upgrade यहाँ पर दिया जाएगा। भारतीय वायुसेना ने इस ज़रूरत को यहाँ पर आइडेंटिफाई इसलिए किया है क्योंकि भारतीय वायुसेना का ये मानना है कि जो अप्रचलन है ये काफ़ी फ्रिक्वेंटली हो रहा है आज के मॉडर्न वॉरफेयर में, जहाँ पर आप ये देखते हैं कि आज जो कॉम्बैट सिस्टम काफ़ी रिलेवेंट लगता है वो तीन से चार वर्षों के बाद उतना इफेक्टिव नहीं रह जाता और यही अप्रचलन जो है भारतीय वायुसेना को फोर्स कर रहा है कि वो टेक्नोलॉजीज़ को इनकॉर्पोरेट करते रहें और जैसे जैसे भारतीय वायुसेना को upgrade की ज़रूरत महसूस हो इन एयरक्राफ्ट को वो upgrade मिलते भी रहें। और इसी के लिए भारतीय वायुसेना अभी से प्लानिंग कर रही है, जहां पर hardware और software दोनों प्रकार से जो एयरक्राफ्ट है इनको upgrade देने की बात की जा रही है। अब यहाँ पर क्योंकि तेजस मार्क वन ए स्वदेशी तौर पर विकसित किया गया एक एयरक्राफ्ट है जो कि भारतीय वायुसेना के रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया गया है और ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी, मॉडिफिकेशन और upgrade के साथ आता है, लेकिन फिर भी जो भविष्य के upgrade है जो कि हर से तीन हर तीन वर्षों में दिए जाएंगे, इनको देने की जिम्मेदारी software डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो कि भारतीय वायुसेना की संस्था है, इसके अलावा aircraft and system testing establishment जिसको हम ए एस टी ई के नाम से जानते हैं, इनके कंधों पर होगी और वही इस प्रोसेस को लेकर के आगे बढ़ने वाले हैं। ये जो इंस्टीट्यूशन होंगे इनके ऊपर ये जिम्मेदारी होगी कि ये जो चेंजेस हैं ना सिर्फ उनको इम्प्लीमेंट करेंगे बल्कि उसको वैलिडेट करने की जिम्मेदारी भी इन्हीं के कंधों पर होने वाली है। और हर तीन वर्षों में जो फाइटर जेट के इक्विपमेंट हैं इनको upgrade दिए जाने की बात की जा रही है, ताकि जो लेटेस्ट कॉम्बैट रिक्वायरमेंट है उनके साथ ही कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो सकें। अब ये चीज़ काफ़ी क्रूशल भी है क्योंकि भारतीय वायुसेना इन अपग्रेड्स को अपनी जो इन हाउस फैसिलिटीज़ हैं इनके माध्यम से ही पूरा करेगी। जी हाँ, आपने सही सुना, ये अपग्रेड किसी भी प्रकार से विदेशी संस्थाओं के द्वारा सहायता लेकर नहीं किए जाएंगे, बल्कि आपको बता दें कि बहुत सारे क्रिटिकल पार्ट्स ऐसे हैं जो कि हम ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से इंपोर्ट करते हैं, उन्हें भी इंडिजनाइज किए जाने की जो कवायद है उसको शुरू किया गया है। अब ये शिफ्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जैसी जो संस्था है वही इस एयरक्राफ्ट को अपग्रेड करने की जिम्मेदारियों के साथ आगे बढ़ेंगी और ये हमें न सिर्फ आत्मनिर्भर बनाएगा बल्कि हमारी रिक्वायरमेंट्स को भी पूरा करेगा। और ये सब, ये सब चीज़ें जो हैं ये काफ़ी तेज़ी के साथ होंगी ताकि भारतीय वायुसेना किसी भी चेंज या किसी भी थ्रेट को काफ़ी रफ्तार के साथ रिस्पॉन्स कर सके और जो भी नेसेसरी इन्हेंसमेंट है वो भारत में ही हो सके और इसमें हमें किसी फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत भी ना पड़े, जो कि आमतौर पर हम देखते हैं डिले का प्रमुख कारण होता है। और यही सारी चीज़ें लेकर भारतीय वायुसेना आगे बढ़ रही है। प्लान तो ये भी है कि जो software कोडिंग है, टेस्टिंग है और इसका रिवैलिडेशन है नई टेक्नोलॉजी का, ये Indian Air Force की जो फैसिलिटीज़ हैं वो यहीं पर हों ताकि जो पूरा का पूरा प्रोसेस है इसका कंट्रोल Indian Air Force के पास रहे। Indian Air Force ये भी चाहती है कि जो तेजस मार्क वन ए की फ्लीट है ये मॉडर्न वॉरफेयर के लिए खुद को तैयार रख सके, जहां पर हमें ज़्यादा कंट्रोल चाहिए होगा, ज़्यादा कस्टमाइज, कस्टमाइजेशन चाहिए होगा कैपेबिलिटी में। अब एक चीज़ और जो आपको पता होनी चाहिए, भारतीय वायुसेना के इस चिंता के पीछे का मेन कारण ये है कि भारतीय वायुसेना का ये मानना है कि जो मॉडर्न वॉरफेयर की बैटल फील्ड होगी या भविष्य की जो बैटल फील्ड होगी उसमें आप देखेंगे कि मैंड और अनमैंड फिफ्थ जनरेशन प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेंगे, जो कि तेजस जैसे एयरक्राफ्ट के लिए एक बड़ा चैलेंज वहाँ पर पोज करेंगे। और उन चैलेंजेस को फेस करने के लिए, उनसे निपटारा पाने के लिए इनमें एडवांसमेंट की ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा है। और ओवर द डिकेड हमें इन एयरक्राफ्ट को state of, state of the art जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उनसे इक्विप करना पड़ेगा और तभी जाकर के हमारे पास चांसेस होंगे कि हम इफेक्टिव वे में जो अपने एडवर्सरीज़ हैं इनको काउंटर कर पाएंगे। और इसीलिए ये जो माइनर इन्हेंसमेंट है कॉम्बैट कैपेबिलिटी में, ये भी एक बड़ी भूमिका निभाएंगी आने वाले वॉरफेयर में। अब इसमें radar systems हो गए, avionics हो गई, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम हो गए, मिसाइल इंटीग्रेशन हो गए, ये सभी इस अपग्रेड का हिस्सा बनने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि अपग्रेड में सिर्फ हमें software चेंजेस ही देखने को मिलेंगे या फिर इसके radar systems को ट्यून कर दिया जाएगा, बल्कि ओवरऑल जो एक upgrade पैकेज है एयरक्राफ्ट का वो हमें देखने को मिलता रहेगा। अब एक और बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार अगर हम तेजस मार्क वन ए की बात कर रहे हैं तो हमें तो पहले से ही पता है कि ये तेजस मार्क वन का अपग्रेडेड वेरिएंट है जहां पर तिरालीस अलग-अलग इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं। तो क्या हमें तुरंत इसके अपग्रेड की ज़रूरत पड़ेगी और क्या जब हम अपग्रेड करने जाएंगे तो इससे भारतीय वायुसेना की कॉम्बैट कैपेबिलिटी प्रभावित नहीं होगी? तो आपको बता दें कि ये जो भी अपग्रेड होने वाले हैं ये सब इकट्ठा नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि अगर मान लीजिए भारतीय वायुसेना के पास डेढ़ सौ Tejas MK1A operational हैं तो सभी के सभी डेढ़ सौ Tejas MK1A में हमें एक साथ अपग्रेड होता दिखाई पड़ेगा।
Indian Air Force ने क्लियर कर दिया है कि ये upgrade हमें अलग-अलग बैचेस में देखने को मिलेंगे ताकि हम इस चीज़ को इंश्योर कर सकें कि जब ये नई टेक्नोलॉजी इमर्ज करे तो ये एक फेज्ड मैनर में नए एयरक्राफ्ट को ज्वाइन करे। इससे जो रिमेनिंग एयरक्राफ्ट होंगे इनकी कैपेबिलिटी भी प्रभावित नहीं होगी और ये ऑपरेशनल बने रहेंगे। जब पुराने बैच को upgrade मिल जाएंगे तो उसके बाद वो एयरक्राफ्ट जिन्हें upgrade मिलना है उनको फैसिलिटीज़ में लाया जाएगा और उनको upgrade दिया जाएगा और तब तक जो न्यूली अपग्रेड, अपग्रेडेड एयरक्राफ्ट हैं ये ऑपरेशनल भी हो जाएंगे। तो ये प्लान जो है भारतीय वायुसेना लेकर आगे बढ़ रही है। और आपको पता ही है कि कल की रिपोर्ट में हमने कहा था कि chief of air staff air chief marshal AP Singh sir ने कंफर्म कर दिया है कि भारतीय वायुसेना 200 से ज़्यादा जो तेजस मार्क वन ए जेट्स हैं इनको ऑपरेट करेगी और ऐसे में ये लॉन्ग टर्म जो इनके रिलेट कह सकते हैं लॉन्ग टर्म इनके ऑपरेशनल बनाए रखने की कवायद है ये भी शुरू की गई है और उनको रिलेटेबल बनाए रखने के भी ध्यान दिया जा रहा है। अब तेजस मार्क वन ए की बात करें तो आपको लगातार पता ही है कि upgrade मिल रहे हैं। फिर चाहे वो इनके वेपन सिस्टम की बात करें तो इसमें भविष्य के सारे वेपन सिस्टम आपको देखने को मिल जाएंगे एज एन upgrade, जैसे कि अस्त्र मार्क वन का इंटीग्रेशन चल ही रहा है, अस्त्र मार्क टू का इंटीग्रेशन भी इसमें किया जाना है, अस्त्र मार्क थ्री भी संभावित है कि तेजस मार्क वन ए के स्ट्राइक पैकेज में देखने को मिलेगी, यानी 110 से लेकर के 300 किलोमीटर से ज़्यादा दूरी तक मारक क्षमता एयर टू एयर कॉम्बैट में इनको मिलने वाली है। इसके अलावा रुद्रम जैसी जो एंटी रेडिएशन मिसाइल्स हैं और ग्राउंड अटैक मिसाइल्स हैं वो देखने को मिलेंगी, जिसमें भी रेंज की बात करें तो वो 300 किलोमीटर से ज़्यादा तक मारक क्षमता इसको मिलेगी। ब्रह्मोस एनजी का इंटीग्रेशन कंफर्म है और एएसएम हैमर जो है वो ऑलरेडी इंटीग्रेट किया जा चुका है, स्पाइस बॉम्ब इसके हिस्से बन चुके हैं और रैम्पेज जैसी जो मिसाइल है वो भी इसका हिस्सा बनने वाली है। तो ये काफ़ी अच्छा स्टेप है और हम आशा करते हैं कि ये जिस तरह का प्लान किया गया है उसी तरह ये पूरा हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।